हेलो मेरे दोस्तों, देखिए आज मैं पार्ट टू लेकर आ गया हूँ हिंदी गद्य खंड पार्ट आठ और पार्ट का नाम है तोता और इसके लेखक है रविन्द्रनाथ टैगोर। और रविन्द्रनाथ टैगोर जी का जीवन परिचय की वीडियो आपने नहीं देखी है तो जाकर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, और आपने पार्ट वन की वीडियो नहीं देखी है तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसने देख ली है तो बहुत अच्छी बात है। तो देखिए अब मैं गद्यांश फोर बताऊँगा आपको। तो गद्यांश ये आखिरी हैगा इस लेसन का गद्यांश, तो मैं उस वाली वीडियो में आपको नहीं बता पाया था, तो मैंने पार्ट टू बना लिया है इस वीडियो में। तो अब मैं आपको बताता हूँ गद्यांश फोर। और तब पंडितों ने एक हाथ में कलम और दूसरे हाथ में बर्छा लेकर वह कांड रचाया जिसे शिक्षा कहते हैं। ये है गद्यांश फोर, और मैं गद्यांश एक बार फिर से आपको रिपीट करके बता देता हूँ। और तब पंडितों ने एक हाथ में कलम और दूसरे हाथ में बर्छा लेकर वह कांड रचाया जिसे शिक्षा कहते हैं। उस वीडियो में भी मैंने संदर्भ आपको पहले बता दिया है, पूर्ववत करके आपको लिखना है कॉपी में, लेकिन इस वीडियो में आपको मैं रिपीट करके बता देता हूँ संदर्भ। प्रस्तुत गद्यांश पंक्तियाँ रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित तोता नामक कहानी से लिया गया है। ये हो गया इसका संदर्भ। अब मैं इसकी व्याख्या बता देता हूँ इस गद्यांश फोर की। प्रस्तुत पंक्तियों में स्पष्ट किया गया है कि लोहार द्वारा लोहे की सलाखें पूरे राज्य में यह बात फैल गई है और इस कार्य के लिए उस उसे बहुत सा धन दिया गया, जिससे लोहार की पत्नी के अंगों पर सोने के गहने लाद दिए गए। कोतवाल की चतुराई देखकर राजा ने उसे सम्मान दिया। अतः अन्यपूर्ण व्यवहार के कारण तोता मर गया और तोता कब मर गया किसी को पता भी नहीं चला। प्रश्न है कि पंडितों ने तोते के साथ क्या किया? पंडितों ने तोते के साथ क्या किया? आंसर में हम लिखेंगे, पंडितों ने तोते को लोहे की सलाखों के अंदर रख दिया और फिर पढ़ाना शुरू कर दिया। तो जैसा कि आप लोगों ने ये कहानी भी पढ़ी होगी और मैंने आपको गद्यांश भी बताया है, तो अब इसका ये प्रश्न बनता है, वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट, तोता नामक कहानी के माध्यम से क्या अभिप्राय है? तो ये प्रश्न है कि तोता नामक कहानी के माध्यम से क्या आपका अभिप्राय है। तो तोता का जो पाठ है इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है, क्या हमें इससे पता चलता है? तो मैं आपको बताता हूँ। तोता नामक कहानी के माध्यम से देश में शिक्षा के स्तर पर भ्रष्टाचार के ऊपर करारा कटास किया गया है। इस कहानी के माध्यम से दिखाया गया है कि सरकार की ओर से सर्व शिक्षा अभियान के तहत करोड़ों स्वयं खर्च करने के बाद भी बच्चों को शिक्षा नहीं मिल पा रही है, लेकिन कागज़ों में शिक्षा की प्रतिशत ज़्यादा दिखाई जाती है। वहीं दूसरी ओर करोड़ों रुपए का बजट लेने के बाद उसे मंत्री और नौ वर्ष डकार जाते हैं। जैसा कि आप लोगों ने ये पाठ पढ़ा है, इसके बारे में जाना है, तो उनका इसके जो लेखक है रविन्द्रनाथ टैगोर, उनके माध्यम वो कहते हैं कि आज के जो तोता नामक तोता है जो है हम इंसान हैं। इसका राजा माना होता है सरकार। तो वही सरकार के माध्यम से देश के शिक्षा का जो स्तर है, भ्रष्टाचार के ऊपर कटास कर दिया गया है। और सरकार ने जो अभियान चलाया है शिक्षा के करोड़ों रुपए खर्च कर दिए हैं, लेकिन बच्चों को शिक्षा नहीं मिल पा रही है। लेकिन कागज़ों में कुछ की ऐसी परिस्थिति दिखाई जाती है कि मतलब कि वो ऐसा दिखाते हैं सरकार को कि हमने ये किया ये किया, लेकिन आप अभी जानोगे देश देश के बारे में, और आप लोगों ने कहीं घूमा होगा, देखा होगा सड़कों पर कैसे बैठे रहते हैं बच्चे गांव के, तो उसी प्रकार बताया गया है इस पाठ में। तो ये था आखिरी जो प्रश्न है, मैंने आपको पार्ट टू में इस अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, पार्ट आठ तोता। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।